आज की फ्लेश कार्ड में हम जानेंगे बामियान बुद्ध के बारे में बलुआ पत्थर की चट्टानों से काट कर बनी बामियान बुद्ध की मूर्थियां पांचवी सताप्ती इसवी पूर्व की हैं और कभी दुनिया की सफसे उची बुद्ध की बड़ी प्रत्मा थी पामियान बुद्ध की रोमन ड्रैपरियों में और दो अलग-अलग मुद्राओं के साथ मूर्थियां कुप्त ससैनियम एवं हेलिनिष्टिक कलात्मक शैलियों के संगम के महनुदार थी सीनिये लोगों द्वारा बुलाए जाने वाले सालसल और शमामा क्रमसा 55 और 38 मीटर की उचाई तक की थी सालसल का अर्थ है प्रकाश ब्रह्मान के माद्यम से चमकता है जबकि शमामा रानी मा है बामियान अफगानिस्तान के मद्ध उंचाई वाले शेत्रों में हिंदू कुष्ट के उंचे पहाडों में इस्तित है बामियान नदी के साथ इस्तित घाटी कवी सिल्क रोट के शुरुआती दिनों का अभिन अंग थी जो ना केबल ब्यापारियों बलकि संस्क्रती धार्म एवं वासा के लिए भी मार्क परदान करता था बुद्ध की दो विशाल मूर्तियां यहां मौझूद कई अन्यसन रचनाओं का हिस्सा हैं जिसमें इस्तूप, छोटे बैठे और बड़े बौद्ध तथा कुफाओं में दीवार पेंटिंग आदी शामिल हैं जो आसपास की गाटियों में फैली हुई हैं जब बौद्ध कुशाण सामराज का प्रसार हुआ तो बम्यान एक प्रमुक प्यापार सांस्क्रतिक एवं धार्मिक के इंदर बन गया जब चीन भारत और रोम के ब्यापारी बाम्यान से होकर गुजरे तो ऐसे में वहां कुशाणों द्वारा एक समन्वित संस्क्रती विक्सित की गई पहली से पांचमे सताप्ती ईस्वी के बीच बौद धर्म के दीबर पिरसार में बाम्यान ने महतपूर भूमका नवाई और कई मट स्ताबित किये गई